मिस्टर ऑयटन भारतीय संस्कृति का मज़ाक उड़ाया करते थे स्कूल में। स्कूल के लड़कों ने पीट दिया। इंक्वायरी कमेटी बैठी। अब इंक्वायरी कमेटी बैठी तो सुभाष चंद्र बोस जी का नाम आया। रेस्टिकेट हुए। हालाँकि चूँकि परिवार एक संभ्रांत परिवार था, शक्तिशाली परिवार था तो किसी तरह से इस मामले को रफा दफ़ा किया गया। लेकिन संस्कृति के लिए आवाज़ उठाना, मैंने बड़े सारे मौके पे क्लास में देखा कि 98 परसेंट लोग प्रतिवाद करते ही नहीं, विरोध करते ही नहीं, प्रश्न पूछते ही नहीं। मैंने तो क्लासेस ली हैं जिसमें 700 लोग बैठे रहते थे 800 लोग बैठे रहते थे, हज़ार लोग बैठे रहते थे। और कभी कभी कुछ बातें मैं बोलता था कि तुम उत्तेजित हो, खड़े हो, रेजिस्ट करो, बोलो। पर ऐसी कोई घटना मुझे याद नहीं जब किसी व्यक्ति ने क्लास में उठकर किसी बात का विरोध किया हो। गुलामी के उस दौर में अंग्रेज़ी शिक्षक का विरोध करना, अपने कैरियर को दांव पे लगाना पराक्रम है। अपनी बात को अब पता नहीं ऑयटन साहब के मार खाने में नेताजी का हाथ था या नहीं, ये तो नहीं पता, लेकिन गलत का विरोध किया जाना चाहिए। वो गलत कोई भी कर रहा हो, परिवार के सदस्य कर रहे हो, समाज कर रहा हो, शिक्षक कर रहा हो, बहुत बड़ी घटना है। आज का युवा तो लगता है विरोध करना ही भूल गया, जबकि युवा का मतलब ही होता है विद्रोही। Youth means rebel.